हेलो दोस्तो स्वागे थे आप सभी का हमारे इस योटूब चैनल इंफो ट्यूब में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप गूगल राइब की मदद से डिलीट फोटो को वापस ला सकते हैं दोस्तो के बड़ क्या होता है हम लोग गलती से कोई भी फोटो या फाइल को डिलीट कर देते हैं गूगल राइब की मदद से और हम लोग को काफी जादा बाद में अफसोस होता है लेकिन दोस्तो आज आज आपको बिल्कुल भी टेंसन नहीं लेना है तो दोस्तो आज आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना वीड़ियो को पूरा देखना है आज की इस वीडियों में आपको इश्टेफ-बाइश्टेफ सब कुछ बताने वाला हूँ और साथी साथ मैं आपको लाइफ करके दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो देर किस बात की चलिए फड़ा फड़ा से इस वीडियो को में श्टार्ट कर लेते हैं दोस्तो गूगल ड्राइब से कोई भी डिलीट फाइल को वापस लाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मवाइल फोन के अंदर गूगल ड्राइब अब्लिकेशन को खोल लेना है और दोस्तो अगर आपने अवरे वीडियो को लाइक नहीं किया रिपले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए साथ ही साथ चैनल को सबस्काइब कर लिजिए दोस्तो यहां पर आने के बाद सबसे पहले मैं आपको यहां पर एक फोटो को यहां पर डिलीट करके दिखा देता हूँ फिर मैं आपको यहां पर रिकवर करके दिखाऊंगा तो फिल्हाल आप यहां पर देख सकते हैं हमारे गूगल राइब के अंदर दो फोटो है ठील आइन देखने को मिल रहा इस पर आपको क्लिक कर दना है और यहां पर आपको तीसरा ओप्सन देखने को मिल जाएगा ट्रास का तो दोस्तो यहां पे आप इस पे click कर सकते हैं फिलाल मैं आपको restore करके दिखाने वाले हैं तो यहां पे मैंने restore पे click कर दिया अब दोस्तो आप देख सकते हैं मैंने दुबारा file को open कर लिया अब यहां पे आप देख सकते हैं मैंने एक photo को delete कर दिया था दोस्तों मिलते हैं कि चोड़ नेक्स नमेदिंग विडियो में